हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। iOS 16.6 developer beta 4 Apple ने update रिलीज किया है और इसका जो साइज है 408 MB है, तो मतलब काफ़ी छोटा साइज ही है, बहुत बड़ा साइज नहीं। लेकिन डाउनलोड से पहले इसका जो बिल्ड नंबर था two zero G five zero four seven D और डाउनलोड से पहले इसका जो स्टोरेज अवेलेबल था सिक्सटी जी बी और मॉडेम फर्मवेयर है one dot eight zero dot zero one. और डाउनलोड के बाद क्या है इसका बिल नंबर, क्या है मॉडेम फर्मवेयर, वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो डाउनलोड के बाद इसका जो बिल नंबर है two zero G five zero five eight D, तो मतलब Beta 3 के अंदर भी डी देखने मिल रहा था और Beta 4 के अंदर भी डी देखने मिल रहा है। इस, इसका मतलब अभी इसके अंदर हमारे को जो है दो बीटा देखने मिलेगा, पहला तो देखने मिलेगा और इसके बाद एक बीटा, इसके बाद आरसी, इसके बाद इसका स्टेबल वर्जन। तो लगभग अभी आपको थ्री वीक्स टाइम लगेगा इसका फाइनल update आने के लिए। और मॉडेम फर्मवेयर की बात करें तो मॉडेम फर्मवेयर के अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं है और स्टोरेज जो है बढ़ गया, लेकिन मेरा जो है बढ़ा नहीं। मेरे आईफोन के अंदर कुछ वीडियोस था उसको मैंने डिलीट किया, जिसकी वजह से स्टोरेज बढ़ गया। तो स्टोरेज इसके अंदर जैसा था वैसा ही सेम देखने मिला। तो इस update के अंदर क्या नया है, क्या है चेंजेस, आइए इस video के अंदर एक एक करके चेक करते हैं। सबसे पहले Beta 1 के अंदर एप्पल ने एक नया फीचर ऐड किया था, वो है सेटिंग्स के अंदर कॉन्टैक्ट की। तो उस कॉन्टैक्ट की जैसे मैं इसके अंदर सर्च करता हूँ तो वो कॉन्टैक्ट की जो है Beta 4 के अंदर भी देखने नहीं मिला, लेकिन Beta 1 के अंदर एप्पल ने दिया था, तो फाइनली एप्पल ने इसको हटा दिया। अभी ये कॉन्टैक्ट की हमारा फाइनल वर्जन के अंदर भी देखने नहीं मिलेगा, ये हमारे को देखने मिलेगा iOS 17 के अंदर। इसके बाद इसके अंदर कुछ फीचर की बात करें तो इसके अंदर जो है कुछ फीचर आपको देखने नहीं मिलेगा, लेकिन काफ़ी सारे जो बग था उसको एप्पल ने सॉल्व किया है। तो जैसे किसी किसी को नोटिफिकेशन के अंदर थोड़ा बहुत लैग या बग देखने मिल रहा था, तो इसके अंदर जो है इसको सॉल्व देखने मिलेगा। इसके बाद जो है किसी किसी को कैमरा के अंदर बग देखने मिल रहा था, तो कैमरा के अंदर वो बग आपको अभी भी देखने मिलेगा, वो सॉल्व नहीं हुआ। इसके बाद काफ़ी सारे बग और भी है जो इसके अंदर सॉल्व नहीं हुआ, जो होम के अंदर, जो इसके अंदर पेंटिंग में है फर्स्ट मेटल एक्सेसरीज, उसके बाद जो है इसके अंदर क्यूआर कोड स्कैनर के अंदर, तो ये काफ़ी सारे जो इसके अंदर रिजॉल्व अभी भी बाकी है जो होम के अंदर। बाकी जो है छोटे मोटे बग है, लेकिन मैं जहाँ तक इसको यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर मुझे जो है छोटे मोटे बग इतना ज़्यादा भी नहीं लग रहे। और ओवर हीटिंग की बात करें तो ओवर हीटिंग भी मुझे देखने नहीं मिल रहा है। बैटरी बैकअप भी जो है सेम ही मतलब देखने मिल रहा है, जैसे देखने मिल रहा था पहले वैसे ही हमारे को देखने मिल रहा है। और इसके बाद अगर बात करें इसके अंदर और क्या-क्या चेंजेस है, तो भाई इसके अंदर और कुछ नए फीचर, कुछ नए चेंजेस नहीं है। तो आप लोग कहेंगे भाई नया फीचर नहीं, नया चेंजेस नहीं, क्यों एप्पल ये update भेजते रहता है? एप्पल इसलिए update भेजते रहता है क्योंकि जो डेवलपर बेटा है तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है उसको इम्प्रूव करते रहता है। जैसे एप्लीकेशन के अंदर, उसके अंदर भी छोटे-छोटे कमांड, छोटे-छोटे फर्मवेयर, तो सारे चीज़ जो है डेवलप करते रहते हैं ताकि उस सॉफ्टवेयर के हिसाब से वो चले।
इसलिए ये अपडेट भेजते रहता है। तो इसके अंदर कुछ नए जो है मेजर चेंजेस नहीं है। बाकी अगर इसको आप लोग चाहे तो अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करने से जो छोटे मोटे इशू है वो सॉल्व आपको देखने मिलेगा। इसके बाद इसका जो सिंगल कोर मल्टी कोर वो भी एक बार चेक करते हैं, जो सिंगल कोर मल्टी कोर के अंदर क्या परफॉर्मेंस निकल के आया है। तो पुराना जो सिंगल कोर मल्टी कोर था देख सकते हैं, और आज का जो सिंगल कोर मल्टी कोर निकल के आया है वो भी देख सकते हैं। सिंगल कोर है 1729 और मल्टी कोर है 4689। और आज का जो गीक बेंच है वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। पुराना जो गीक बेंच था 12,359 और आज का जो गीक बेंच आया है वो है 12,817। तो इसके अंदर स्लाइटली इम्प्रूव आया है 200 पॉइंट के अंदर। तो लगभग आपके फ़ोन के अंदर इम्प्रूव आपको देखने मिलेगा। अगर आप लोग इसके अंदर बीजीएम खेलते हैं तो आराम से इसके अंदर भी खेल सकते हैं। मैं बीटा वर्जन के अंदर मैंने खेला था, लेकिन Beta 4 के अंदर नहीं खेला, लेकिन Beta 3 के अंदर खेला था। काफ़ी सही मतलब मैं इसके अंदर खेला, कुछ इसके अंदर मुझे जो है लैग हैंग इस तरह का प्रॉब्लम देखने नहीं मिला। लेकिन गेम खेलते वक्त थोड़ा बहुत हीटिंग देखने मिलेगा, चाहे बीटा के अंदर हो चाहे स्टेबल के अंदर भी हो। तो यही था iOS 16.6 developer beta 4। आप लोग चाहे तो इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं, अगर आप लोग चाहे तो स्क्रिप्ट भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है इस video को देख के आपको अच्छा लगा। अगर इस video को देख के आपके लिए हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा video आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट video के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.